दोस्तों, यहाँ पर जो चीज़ें आप रखी हुई देख रहे हैं, क्या आपने पहले कभी इन चीज़ों को देखा है? मुझे लगता है कि काफ़ी सारे लोगों ने इन चीज़ों को नहीं देखा होगा। ये चीज़ आप जो देख रहे हैं, इसे VCR player कहते हैं। लगभग 25 साल पुराना ये VCR player है और पहले की जो Technology होती थी, यानी कि जो मूवीज़ देखने के लिए या फिर वीडियोज़ कैसे रिकॉर्ड करने के लिए जो प्लेयर इस्तेमाल किया जाता था, उसे VCR player कहते हैं। स्टार्टिंग की जो Technology थी यही थी। इसमें जो कैसेट लगती है वो ये तो आपका प्लेयर है, इसकी जो कैसेट है ये है। इसके बाद जो Technology आई वो सीडी, डीवीडी और उसके बाद मेमोरी कार्ड, फ़ोन, अलग-अलग यहाँ पर स्टोरेज अब आने लगे। लेकिन स्टार्टिंग में ये वाले स्टोरेज का इस्तेमाल किया जाता था। ऑडियो के लिए आपने देखा होगा कि ऑडियो कैसेट का इस्तेमाल किया जाता है, वो काफ़ी छोटी होती हैं, यानी कि इससे तीन गुना छोटी, लेकिन ये काफ़ी बड़ी कैसेट होती है। और आपने ये देखा होगा जब शादी होती थी तो शादी में जो कैसेट्स वगैरह इस्तेमाल होती थी, इन्हीं का इस्तेमाल किया जाता था रिकॉर्ड करने के लिए। इसके लिए जो कैमरे होते थे वो काफ़ी भारी कैमरे हुआ करते थे, जो कंधे में लेके, आपने देखा होगा ना, जिनने देखा तो कमेंट करके ज़रूर बताना। कैमरास के अंदर ये कैसेट्स लगती थी और उस कैमरा को ऑपरेट करने के लिए एक बड़ी सी बैटरी कंधे में लटका के चलनी पड़ती थी। है कि आप उस ज़माने के हों जिन्होंने ये चीज़ें देखी होंगी, and you are very lucky. तो काफ़ी लकी हैं आप कि आपने इन चीज़ों को पहले देखा हुआ है। एंड यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा कि ये जो चीज़ है, यानी कि ये जो प्लेयर है, ये कैसे काम करता था। अब यहाँ पर आ, मैं और भी इसके बारे में थोड़ा सा और डिटेल से बताना चाहूँगा। ये जो VCR होता है, यानी कि जिसका फुल फॉर्म है वीडियो कैसेट रिकॉर्डर, और जो प्लेयर होता था वो VCP हुआ करता था, यानी कि वीडियो कैसेट प्लेयर। दो हुआ करते थे, एक रिकॉर्ड करने के लिए, एक प्लेयर करने के लिए। अब यहाँ पर जो है VCP है, तो ये जो कैसेट है ये इसमें अटैच होती है, ये इसका सिस्टम है और इसमें जो सर्किट इस्तेमाल होता है वो ये वाला है। इसकी बॉडी टूट गई थी इसलिए मैंने खोल के फेंक दी है। ये खुद का मेरा है और 25 से भी ऊपर इसको टाइम हो गया, 25 साल से ऊपर इसको टाइम हो गया है। मुझे एक्यूरेट नहीं पता, लेकिन 25 साल तो कंफर्म है इसको हो चुके हैं। यहाँ पर ये कैसे काम करता है, और जो है खुशी की बात तो ये है कि अभी भी ऑपरेट होता है, लेकिन कुछ टाइम पहले जब मैंने इसको देखा तो इसके अंदर कुछ यहाँ पर पत्ते वगैरह लगते हैं जो इसके साथ अटैच होते थे, वो चूहे ने कट कर दिए हैं। मैं उन पत्तों की तलाश में हूँ, अगर वो पत्ते मिल जाते हैं या फिर मार्केट में कहीं अवेलेबल हो जाते हैं तो फिर मैं इसको फिर से चलाने लगूंगा। कुछ कैसेट्स अभी भी मेरे पास पड़ी हैं। तो यहाँ पर इस कैसेट्स के अंदर काफ़ी ज़्यादा रील हुआ करती थी। और वैसे मैंने कुछ टाइम पहले एक पुराने एम्पलीफायर पे भी वीडियो बनाया है, जिसमें एम्पलीफायर को मैंने दिखाया, उसके अंदर का सर्किट दिखाया कैसा होता था। आहूजा का है, बहुत ही ज़बरदस्त ओरिजिनल है। आजकल के टाइम के एम्पलीफायर उतने खास नहीं होते थे, बट पहले के टाइम के जो एम्पलीफायर हैं भारी और ज़बरदस्त हुआ करते थे। तो चलिए जो भी है उस वीडियो को ज़रूर देख लेना, लेकिन आज मैं इसको आपको दिखाऊंगा, इस सर्किट को भी चला के आपको दिखाऊंगा। एंड यहाँ पर ये कैसे काम करता था। यहाँ पर देखिए कुछ वायर्स वगैरह इस मोटर में अटैच थी जो चूहे ने कट कर ली है, लेकिन मैंने दो वायर को यहाँ पर अटैच कर लिया है। और यहाँ पर इसका ये पूरा सर्किट है और यहाँ पर देखिए ये भी इसका एक छोटा सा सर्किट है।
एसएमडी में है। यहाँ पर इसके बारे में थोड़ा सा और बताऊँ, ये मोटर है, ये मोटर है, इसके पीछे भी एक मोटर लगी हुई मैंने अभी आपको दिखाया जहाँ पे वायरिंग करी थी, और ये हेड है जो इसको रीड करता है। ये हेड लगा हुआ है जिसकी कैसेट में जो रील में जो भी मूवीज़ हैं, जो भी वीडियोज़ हैं, उनको रीड करके यहाँ से डाटा उसको देता है, यानी कि सिग्नल उसको देता है, और वो वीडियो माध्यम, वीडियो के माध्यम से आपको उसका सिग्नल वीडियो के माध्यम से टीवी की स्क्रीन पर दिखाई देता है। अब ये काम कैसे करता था, देखिए मैं आपको दिखाता हूँ। एक बार मैंने ट्राई किया था इस वीडियो को बनाने से पहले, ये इधर पे फंस गया था, बहुत ही मुश्किल से मैंने इसको निकाला। तो देखिए मैं फिर भी आपको दिखाना चाहूँगा, ये देखिएगा, बहुत ही ध्यान से देखिएगा किस तरीके से बिल्कुल इसके अंदर लगता है। देखिए बस मैंने यहाँ पर इसको रखना है, इसको इस तरीके से रखना है। अब यहाँ पर इसमें मैं लाइन दे दूंगा। लाइन देने के लिए मेरे पास ज़्यादा कुछ नहीं, एक बैटरी ही है बारह वोल्ट की। इसके साथ अटैच करने के लिए जो बेल्ट वगैरह थी वो तो भैया इस चूहे ने कट कर ली, बट मैं आपको एक इस तरीके से दिखाता हूँ। शायद आपको स्क्रीन पे पूरा पूरा दिख रहा होगा और दिखना भी चाहिए ताकि आप लोगों को पता भी चले काम कैसे करता है। अब यहाँ पर बस कैसेट को इस तरीके से मैंने इंसर्ट किया, बस ज़्यादा दबाना नहीं है, इस तरीके से इंसर्ट किया। अब देखिए यहाँ पर मैं इसको लाइन दे देता हूँ, एक बार लाइन दे देता हूँ। देखिए इस तरीके से काम नहीं कर रहा है, चलिए मैं ऐसे करके अब देता हूँ, माइनस और प्लस को उल्टा करके। अब देखते हैं, देखिए देखिए कितना ज़बरदस्त तरीके से यहाँ पर ये लगा। अगर आपने देखा होगा तो अच्छी बात है, ध्यान से देखा होगा तो, वरना प्रीवियस करके देख सकते हैं। अगर पॉसिबल होगा तो मैं स्लो मोशन में इसको दिखाने का आपको कोशिश करूँगा। तो इस तरीके से पूरा देखिए कैसेट ऑटोमेटिकली इसमें लगा और यहाँ पर पूरा अटैच हो गया। और इसके साथ पूरा देखिए, ये देखिए भाई, हमने कल्पना भी नहीं की थी कि ये Technology हमारे टाइम पे हुई होगी। आजकल के टाइम पे ये तो Technology नहीं, आजकल तो पूरा डिजिटल सिस्टम है, पूरा मेमोरी कार्ड वगैरह का सिस्टम है। बट पहले के टाइम में ये देखिए, ये फालतू का सर्किट लगाना पड़ता था इस कैसेट को रीड करवाने के लिए। आजकल तो सिर्फ एक छोटे से कार्ड में ही पूरा मूवीज़ वगैरह आ जाता है। आप देखिए ये रील इस तरीके से खुली और हेड में इस तरीके से अटैच होगी, यहाँ से खुल के पूरा हेड में अटैच होके यहाँ से अटैच हो चुकी है। ये देखिए अब यहाँ पर ये मोटर चलती होगी और उसके बाद ये रीड करता होगा। बट इस मोटर को चलाने के लिए ये पत्ता यहाँ पर लगा हुआ है और ये पत्ते चूहे ने काट लिया है, वरना मैं चला के भी आपको दिखा देता। नेक्स्ट वीडियो में कोशिश करूँगा। एंड यहाँ पर इसको खोल खोलने का कोशिश करते चलिए। अब हम इसको नेगेटिव पॉजिटिव को उल्टा लगा देते, शायद ये खुल जाए। देखिए देखते रहिए, देखते रहिएगा, बड़ी ही प्यार से खुल गया। रील भले यहाँ पर फंस गई है, यहाँ पर इसके भी बाहर को एक कवर रहता है, इसके भी बाहर को एक कवर रहता था, वो टूट गया है।
और यहाँ पर इसको घुमाना नॉर्मली पॉसिबल नहीं है, आप इसको घुमाना चाहें तो घूमेगा नहीं। यहाँ पर इसको प्रेस करना पड़ता है, इसको प्रेस करना पड़ता है तब जाके वो घूमता है। मैं आपको दिखाता हूँ, इसको प्रेस करना पड़ता है तब जाके ये फ्री होकर घूमता है। बहुत ही ज़बरदस्त Technology हुआ करती थी। एक बार मैं फिर से आपको दिखाना चाहूँगा। चलिए अब देखिए, ये कैसेट है, मैंने इसको इस तरीके से यहाँ पर लगा लिया है, बस यहाँ पर इस तरीके से लगा लिया है। और यहाँ पर मैं इसको लाइन दे देता हूँ, यानी कि पावर दे देता हूँ। अब आप देखिएगा किस तरीके से अटैच होता है। देखिए ध्यान से देखिएगा, देखिए ये सिस्टम इसका इस तरीके से काम करता है। एंड इसको मैं बैटरी की वायर को उल्टा सुल्टा फिर लगा लेता हूँ। अब देखिएगा ऑटोमेटिक कैसेट बाहर निकल जाएगी। यह Technology हमारे टेप के एम्पलीफायर में इस्तेमाल होती थी। टेप का एम्पलीफायर मैं आपको वो भी दिखाता हूँ एक बार, उस पर मैंने दो तीन दिन पहले वीडियोज़ बनाए हैं, उनको भी आप देख लेना। ये वाला एम्पलीफायर है, सोनी का एम्पलीफायर है मेरे पास। ये देखिए गाड़ी का एम्पलीफायर है। और ये तो ऑडियो प्लेयर इसमें, ये तो ऑडियो प्लेयर है, इसमें कैसेट लगती है और इसका सिस्टम बिल्कुल इसी के जैसा होता था। ये जापानी Technology है, मतलब मे बी ये जापान का हो सकता है। ये देखिए इस तरीके से खुलता है और यहाँ कैसेट लगती है, ऑडियो कैसेट। ये कार का एम्पलीफायर है और इसके अंदर भी वही Technology का इस्तेमाल, बहुत ही ज़बरदस्त Technology है। तो देखिए उस ज़माने में कितना ज़बरदस्त ये सिस्टम हुआ करता था। आज तो इसका कोई महत्व नहीं है, लेकिन इस उस टाइम पे इसकी वैल्यू और इसकी कीमत बहुत ज़्यादा हुआ करती थी। आपको बिलीव नहीं होगा, इसकी कीमत बीस हज़ार से ऊपर हुआ करती थी, लेकिन आज बीस हज़ार में अच्छी से अच्छी चीज़ें आ जाती हैं। देखिए कितना ज़बरदस्त Technology हुआ करती थी। अब यहाँ पर मैं आपको इस सर्किट को ऑन करके दिखाता हूँ। ये सर्किट अभी भी ऑन होता है। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर देखिएगा ये बत्ती जल जाएगी। मैं यहाँ पर पावर दूंगा तो देखिए, ये देखिएगा। अब वहाँ पर देखिए ऑपरेट वाला बटन प्रेस करेंगे, ये बटन भी जंग खा गए हैं, तो यहाँ पर वो बटन शायद ख़राब हो गया, वरना यहाँ पर पावर होने के बाद वो बत्ती ग्रीन हो जाती है। लेकिन ये सर्किट बिल्कुल सही है। तो यहाँ पर ये Technology इस तरीके से, और हाँ मैं और भी चीज़ें आपको दिखाना चाहूँगा। ये सेंसर्स वगैरह लगे हुए हैं, आपको लग रहा होगा ये क्या चीज़ है। ये सेंसर है, इसके ऊपर देखिए यहाँ से कनेक्शन जा रहा है। एक सेंसर ये है, एक ये है, एक ये है, दो ये है, एक सेंसर ये है और एक सेंसर ये है। इतने सारे सेंसर्स इसमें लगे हुए हैं। तो आपने देख लिया होगा कि VCR player के अंदर कैसी कैसी Technology का इस्तेमाल हुआ है। मैं कोशिश करूँगा इसको मैं बनाने का, और जब भी बन जाएगा उसका वीडियो भी आपको ज़रूर मिलेगा। तो ये वीडियो के लिए आप कितने लाइक देंगे वो आप पर डिपेंड करता है, बट मैं यही कहूँगा कि ऐसी ज़बरदस्त चीज़ें हो सकता है आपको किसी चैनल पर ना मिली हो, लेकिन इस चैनल पर आपको ज़रूर मिलेंगी और मिलते रहेंगी। हमेशा मैं सिखाने की कोशिश करूँगा और नया कुछ लाने की कोशिश करूँगा अपने चैनल पर। बाकी आपका एक लाइक हमारे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। Thank you so much.